नमस्कार दोस्तों इस्टेनो गुरू यूटूब चैनल में आपका स्वागत है हमारे साथ जूडने के लिए सब्सक्राइब करें इस्टेनो गुरू यूटूब चैनल को और नए डिक्टेशन सबसे पहले लिखने के लिए बेल आइकन को प्लिक करें डिक्टेशन स्टार्ट तापच को विजय हासिल हुई और दूसरे करीब चार दसक बाद यह पद किसी गैर सरकारी दल के खाते में गया राजक का नित्रित्व कर रही भाजपा को यह जीत एक ऐसे समय मिली जब विपच्छी दल महागठ बंधन बनाने की तयारी कर रहे हैं सत्तापच के हरी वंस ने विपच्छ के बीके हरी प्रसाद को मात देकर यही रेखांकित किया की कम से कम कांग्रेस के नित्रित्व में महागठ बंधन का आकार लेना उतना सहज सरल नहीं जितना आभास कराया जा रहा है विपच्छी खेमे में सब कुछ ठीक नहीं यह तभी प्रकट हो गया था जब महागठ बंधन की पैरवी करने वाले दलोंने यह जिम्मेदारी कांग्रेस पर ही डाल दी थी कि वह राजसभा उपसभापती के लिए अपने ही सदस्य को प्रत्यासी बनाएं इससे यही संकेत मिला की वे या तो जीत को लेकर सुनिश्चित नहीं थे या फिर कांग्रेस से निकटता बढ़ाते हुए नहीं दिखना चाह रहे थे ध्यान रहे विपच्छी दलों में कई दल ऐसे हैं जो कांग्रेस बिरोधी राजनिती की उपज हैं चुनाव नतीजे से यह भी साफ हो गया की कांग्रेस ने अपने प्रत्यासी के पच्छ में वैसी लामबंदी नहीं की जैसी जरूरी थी उसकी रडनिती जो भी रही हो उसे अपने रवये को लेकर सवालों का सामना इसलिए करना पड़ रहा है की वह इस प्रतिष्ठापुड चुनाव के प्रति गंभीर नहीं दिखी दर असल इसी कारण हरी प्रसाद के मुकाबले हरी वन्स को कहीं ज्यादा ओट मिले समझना कठिन है की कांग्रेस ने कुछ विपच्छी और टटस्त से दिख रहे दलों से समवाद संपर्क क्यों नहीं किया विपच्छ के विपरीत सत्ता पच्छ का काम इसलिए आसान हो गया क्योंकि अन्नाद्रमुक और टी आर एस जैसे दलों के साथ विजद भी उसके पाले में आ गया इसी के साथ अभी कल्टक और यहां तक की और विश्वास प्रस्ताव के समय भाजपा से दूरी और नाराजगी जाहिर करने वाली शिव सेना ने हरी प्रसाज की हार सुनिश्चित की अभी यह कहना कठिन है की वह राजग का हिस्सा बनी रहेगी या नहीं लेकिन यह संकेत तो मिला ही की वह भाजपा के साथ अपने संबंधों तो लेकर फिर से विचार कर रही है यह अच्छा हुआ की पत्रकार के सांसद बने हरी वन्स के राजसभा उपसभापती निर्वाचित होते ही विपच्च ने भी उन्हें बधाई दी लोकतंत्र का तकाजा यही कहता है हरी वन्स का राजसभा का उपसभापती बनना यह अभी बताता है की भाजपा और जदियू का साथ और प्रांगड हुआ था भाजपा के घटक दल के किसी नेता को प्रतिष्ठित पद मिलने से गठबंधन धर्म को मजबूती मिलती हुई दिख रही है यह मजबूती भाजपा के लिए सहयोगियों की तलास सहायक बन सकती है निसंदेह लोकसभा चुनाव तक सत्तापच और विपच्च के समिकरणों में अभी और बदलाव होते रह सकते हैं लेकिन अच्छा यह होगा की राज्यसभा वरिष्टों के सदन के रूप में ही नजर आये उम्मीद है की हरीवंस का पत्रकारिता का लंबा अनुभव राज्यसभा के कामकाज को और सुगम बनाने के साथ ही समवाज और सहयोग भाव को बलप्रदान करेगा दोस्तों अगर आपको हमारा या डिक्टेशन अच्छा लगा हो तो इस डिक्टेशन को लाइक, सेर और कमेंट जरूर करें और आपको जिस प्रकार के भी डिक्टेशन चाहिए उनके बारे में आप हमें कमेंट बाक्स में बता सकते हैं लोटेंगे जल्दी एक नए और संदार डिक्टेशन के साथ तब तक के लिए धन्यवाद